नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 29 दिसंबर। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। संपन्न हुआ दूसरे चरण का नगर निकाय चुनाव। Mukesh Kumar के लिए खुले टीम इंडिया के दरवाजे। ज्ञान की धरती पर उमड़ा जन सैलाब। बिहार के मौसम में उतार चढ़ाव जारी। ओलंपिक मेजबानी की दावेदारी के लिए भारत ने बढ़ाए कदम। अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। CRPF ने 1458 रिक्तियों के लिए भर्ती अधिसूचना जारी किया। सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स ने असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर और हेड कांस्टेबल के कुल मिलाकर 1458 रिक्त पदों पर भर्ती के लिए recruitment notification जारी किया है। इन पदों के लिए अगर एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात की जाए तो कैंडिडेट को 10+2 पास होना चाहिए। इच्छुक और योग्य उम्मीदवार इस वैकेंसी नोटिस के बारे में समस्त जरूरी जानकारी के लिए इस वीडियो के इसी पेज पर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए वेब लिंक पर जरूर क्लिक करें। ऑनलाइन आवेदन करने की तारीख 4 जनवरी से 25 जनवरी 2023 तक है। विस्तृत जानकारी के लिए आप Official website crpf.gov.in पर जाकर चेक कर सकते हैं। छिटपुट घटनाओं के बीच में संपन्न हुआ दूसरे चरण का नगर निकाय चुनाव। बीते दिन बिहार में नगर निकाय चुनाव का दूसरा चरण संपन्न हुआ। कड़ाके की ठंड के बीच में एक तरफ जहां मतदाताओं ने लंबी लंबी लाइन में लगकर अपने मत का प्रयोग किया, तो वहीं दूसरी तरफ कई मतदान केंद्रों पर वोटरों की संख्या में काफी कमी देखी गई। आपको बता दें कि इस दौरान 23 जिलों के 68 निकायों में कुल 57% तक की वोटिंग हुई है। बीते दिन हुए मतदान में कई स्थानों पर वोटिंग के दौरान मारपीट की खबरें सामने आई, तो कई स्थानों पर टॉर्च की लाइट में मतदान हुआ। वहीं बिहार शरीफ ब्लॉक के पटेल नगर इलाके में वोटिंग के दौरान दो गुटों के बीच में मारपीट की खबरें सामने आई है, जिसमें कई लोग घायल भी हुए। वहीं छपरा के पोलिंग बूथ पर भी बवाल देखने को मिला, जबकि katihar जिले के मिर्चाई बाड़े स्थित मतदान केंद्र पर बिजली नहीं होने के कारण टॉर्च की सहायता से मतदान हुआ। वहीं munger में ईवीएम मशीन में गड़बड़ी की खबरें सामने आई हैं, जिसके कारण मतदान शुरू होने में आधे घंटे की देरी हुई। तख्त श्री हरिमंदिर गुरुद्वारा में उमड़ी श्रद्धालुओं की भीड़। 3 दिनों तक चलने वाले पटना सिटी तख्त श्री हरिमंदिर में गुरु गोविंद सिंह जी महाराज का 365वां जन्म उत्सव को प्रकाश उत्सव के रूप में मनाने को लेकर श्रद्धालुओं की काफी भीड़ देखी गई। वहीं इस पर्व को लेकर गुरुद्वारे को रंग बिरंगे रोशनी से भव्य रूप से सजाया गया। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आज यानी 29 दिसंबर को इस प्रकाश पर्व का अंतिम दिन है। ऐसे में यह कहा जा रहा है कि आज बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार भी पटना तख्त श्री हरिमंदिर साहिब में आ सकते हैं। वहीं इस पर्व के दौरान श्रद्धालुओं के लिए गुरुद्वारा प्रबंधन कमेटी की ओर से लंगर का भी प्रबंध किया गया। वहीं बीते दिन गुरुद्वारा से बड़ी प्रभात फेरी निकाली गई थी और साथ ही गायघाट से नगर कीर्तन भी निकाला गया था, जिसमें देश विदेश से आए श्रद्धालुओं ने बढ़ चढ़ कर भाग लिया।
बिहारी पहचान में आज हम बात करेंगे अनूप कुमार सिंह के बारे में। बिहारी पहचान के इस श्रेणी में हम बात कर रहे हैं बिहार के गया के एक ऐसे ही लाल अनूप कुमार सिंह कि जो अपने विविध किरदारों से कई लोकप्रिय टीवी सीरियलों में दर्शकों का दिल जीत रहे हैं। इन्होंने अपनी एक्टिंग का जलवा भाभी जी घर पर है, जीजा जी छत पर है और FIR जैसे टीवी सीरियल में दिखा चुके हैं। अनूप कुमार सिंह बिहार के गया जिले के फतेहपुर के रहने वाले हैं। अनूप कुमार ने अपनी प्राथमिक पढ़ाई गाँव में ही की, उसके बाद उन्होंने राम सहाय हाई स्कूल से माध्यमिक तक की पढ़ाई की। अनूप कुमार सिंह ने बिहार के बोध गया में स्थित मगध विश्वविद्यालय से आगे की पढ़ाई की। अनूप अभिनय के प्रति बचपन से ही आकर्षित थे। अपने मंझले भाई राजेश कुमार के साथ उन्होंने गांव के कई नाटक में भाग भी लिया है, जिसके बाद उनका अभिनय के प्रति प्रेम और भी प्रगाढ़ हो गया। ज्ञान की धरती पर उमड़ा जनसैलाब। बिहार में ज्ञान की धरती कहे जाने वाले बोध गया में दलाई लामा के 3 दिनों के प्रवचन के कार्यक्रम को देखते हुए बड़ी संख्या में बौद्ध श्रद्धालु पहुंच रहे हैं। इस वजह से बीते दिन सुबह से लेकर दोपहर बाद तक भगवान गौतम बुद्ध के दर्शन के लिए श्रद्धालुओं की लंबी कतारें देखने को मिली। लेकिन इस भीड़ को देखने के बाद यह पता चलता है कि जिला प्रशासन और पुलिस के द्वारा की गई व्यवस्था बौनी साबित हो गई है। बता दें कि जिला प्रशासन के द्वारा चेकिंग के लिए न तो लगेज स्कैनर की संख्या बढ़ाई गई थी और न ही मेटल डिटेक्टर से चेक किए जाने वाले डोर की व्यवस्था की गई थी, जिसकी वजह से श्रद्धालुओं को लंबी कतार में खड़े रहकर काफी लंबा इंतजार करना पड़ा। Mukesh Kumar के लिए खुले टीम इंडिया के दरवाजे। भारत और श्रीलंका के बीच में होने वाले T20 मुकाबले को लेकर टीम का ऐलान कर दिया गया है, जिसमें बिहार के लाल को जगह मिल गई है। बता दें कि Mukesh Kumar का चयन भारतीय टीम के T20 मुकाबले में किया गया है। आपको बता दें कि इस सीरीज की शुरुआत 3 जनवरी से होनी है और इसमें 16 सदस्यों का चयन किया गया है, जिसमें Mukesh Kumar का नाम शामिल है। Mukesh Kumar के क्रिकेट कैरियर में उनके प्रदर्शन की बात कर ले तो मुकेश ने इंडिया ए के लिए खेलते हुए शानदार प्रदर्शन किया है। इसी साल अक्टूबर महीने में दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ खेले गए वनडे सीरीज में इन्हें भारतीय टीम में शामिल किया गया, लेकिन वहां इन्हें एक भी मैच खेलने का मौका नहीं मिला था। अब Mukesh Kumar IPL में दिल्ली की तरफ से गेंदबाजी करते हुए दिखाई देंगे। शराब कारोबार पर sheohar पुलिस का सर्जिकल स्ट्राइक। बिहार में शराबबंदी कानून लागू है, फिर भी बिहार में अवैध शराब की कारोबार थम नहीं रहा है। इसी को देखते हुए अब प्रशासन के द्वारा भी रणनीति कड़ी कर ली गई है। इस कड़ी में नेपाल से बागमती नदी के रास्ते शराब लाने की सूचना मिलने पर sheohar पुलिस के द्वारा बीते दिन शराब माफियाओं के खिलाफ बागमती दियारा इलाके में सर्जिकल स्ट्राइक चलाया गया और इस दौरान सैकड़ों लीटर देसी शराब व शराब बनाने वाली भट्टी को ध्वस्त किया गया। इस बात की जानकारी पुलिस अधीक्षक अनंत कुमार के द्वारा दी गई है। इसके साथ ही पुलिस अधीक्षक के द्वारा यह भी बताया गया है कि जल्द ही शराब माफियाओं को चिन्हित कर उन्हें पुलिस की गिरफ्त में लिया जाएगा। बिहार के मौसम में उतार चढ़ाव जारी। मौसम विभाग ने ये जानकारी दी है कि दिसंबर के अंत तक शीतलहर की संभावना नहीं है। हालांकि विभाग ने यह भी दावा किया है कि इस सप्ताह के अंत में न्यूनतम तापमान में 2 से लेकर 4 डिग्री तक गिरावट दर्ज की जा सकती है। मौसम विभाग की ओर से जारी किए गए पूर्वानुमान के मुताबिक दिसंबर के बचे हुए दिन और जनवरी के पहले सप्ताह में तापमान 8 से 10 डिग्री सेल्सियस रह सकता है। मौसम विभाग के पूर्वानुमान के मुताबिक राजधानी patna सहित बिहार के अन्य जिलों में जनवरी के पहले सप्ताह एक घना कोहरा नहीं होगा।
आने वाले दिनों में तापमान गिरने की आशंका व्यक्त की गई है। मौसम वैज्ञानिकों ने दिन के तापमान में तेज गिरावट के लिए मैदानी इलाकों से गुजरने वाली ठंडी उत्तर पश्चिमी हवाओं को जिम्मेदार ठहराया है। बिहार में अब जिला स्तर पर बनेगी गवाहों की सूची। गृह विभाग के अभियोजन निदेशालय की समीक्षा बैठक में यह जानकारी दी गई है कि अब तक बिहार में करीब 48,000 कांड ऐसे हैं जो मध्य दिसंबर से लंबित है। इसी को देखते हुए विभाग ने बैठक में सभी को निर्देश दिया है कि अगर अनुसंधानकर्ता के द्वारा 60 दिनों में SC/ST act से जुड़े मामलों में आरोपित पत्र समर्पित नहीं किया जाता है तो इसकी लिखित सूचना अविलंब संबंधित SP को दिया जाए और साथ ही इसकी प्रति CID के कमजोर वर्ग के ADG को भेजी जाए। इसके साथ ही विभाग के द्वारा यह भी निर्देश दिया गया है कि हत्या के मामलों में अनुसंधानकर्ता द्वारा आरोप पत्र समर्पित करने पर न्यायालय से यथाशीघ्र आरोप गठन करने का अनुरोध करने को कहा गया है। बिहार के पर्यटन में आज हम बात करेंगे करकट जलप्रपात के बारे में। करकट जलप्रपात कर्मनासा नदी पर भारतीय राज्य बिहार के kaimur जिले में kaimur रेंज के करकटगढ़ गांव में स्थित है। यह झरने पर मगरमच्छ का प्राकृतिक आवास है और बिहार सरकार इसे मगरमच्छ संरक्षण रिजर्व और इको टूरिज्म स्पॉट के रूप में विकसित कर रही है। ये शानदार करकट झरने kaimur पहाड़ियों में स्थित है। यह झरना व्यापक रूप से सैर सपाटे के लिए एक प्रिय स्थान है और इसका ठंडा पानी ढेर सारे मजेदार खेलों को एवं क्रियाकलापों को प्रदान करता है। करकट झरना हर उम्र के लोगों के लिए एक देखने योग्य स्थान है। kaimur की पहाड़ियों के बीचों बीच स्थित करकट झरना पिकनिक मनाने के लिए उपयुक्त स्थान है। यहाँ आने वाले पर्यटक वाटर स्पोर्ट्स का मजा ले सकते हैं। CM Nitish ने बताया बिहार में कैसे कोरोना से बचाव के लिए की गई व्यवस्था। बिहार के गया जिले में कोरोना मरीजों की बढ़ोतरी को होते देख अब बिहार सरकार भी कोरोना से राज्य को बचाने के लिए पूरी तरह तैयार हो गई है। इसे लेकर बीते दिन मुख्यमंत्री ने कुछ महत्वपूर्ण बातें कही। उन्होंने कहा कि बिहार में कोरोना के मामले शून्य हो गए थे, लेकिन बाहर के लोगों का बिहार में आने से एक बार फिर कोरोना की जांच में बढ़ोतरी कर दी गई है और साथ ही टीकाकरण करने में भी तेजी ला दी गई है। उन्होंने कहा कि अब लगभग 40 से 50 हजार कोरोना की जाँच की जा रही है, तो वहीं 4 से 5 हजार प्रतिदिन टीकाकरण भी किया जा रहा है। वहीं अस्पतालों में भी कोरोना को लेकर सारे प्रबंध कर दिए गए हैं। नए साल के सेलिब्रेशन पर 3500 पुलिसकर्मियों की रहेगी आप पर पैनी नजर, संभल कर मनाए जश्न। नए साल के जश्न में शराब की खपत बढ़ने की आशंका को देखते हुए चेक पोस्ट से लेकर स्थानीय उत्पाद व जिला पुलिस को अलर्ट कर दिया गया है। मद्य निषेध उत्पाद एवं निबंधन विभाग के आयुक्त बी कार्तिकेय धनंजय के द्वारा बताया गया है कि कारोबार पर 80 अंतर्राज्यीय व जिला चेक पोस्टों के माध्यम से कड़ी नजर रखी जा रही है। इसके अलावा जिला पुलिस की ओर से भी अलग अलग जगहों पर चेकिंग की जा रही है। वहीं उत्तर प्रदेश, झारखंड, बंगाल जैसे राज्यों की सीमाओं पर बने चेक पोस्ट पर सैप, होमगार्ड व उत्पाद सिपाहियों समेत 3500 अधिक उत्पाद विभाग की कर्मी तैनात है।
अगले साल बिहार के इस जिले में नहीं होगा JEE main. National testing agency के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार जेईई एडवांस 2023 की परीक्षा 4 जून से शुरू हो रही है, जो कि देश भर में कुल 216 शहरों में आयोजित की जाएगी। वहीं अगर बिहार की बात करें तो बिहार में पटना सहित 9 जिलों में परीक्षा केंद्र का निर्माण किया गया है। बता दें कि जिन जिलों में परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं उनमें पटना, आरा, औरंगाबाद, भागलपुर, दरभंगा, गया, Muzaffarpur, purnea और rohtas जिला शामिल है। लेकिन इस बार बिहार में 2 ऐसे जिले हैं जहां पिछली बार केंद्र बनाया गया था, पर इस बार वहां परीक्षा केंद्र नहीं बनाया गया है। उनमें छपरा और Nalanda जिला शामिल है। इसके अलावा इस बार परीक्षा केंद्र के लिए samastipur को हटाकर rohtas जिला को जोड़ा गया है। बीएसएससी दूसरे और तीसरे चरण परीक्षा की पेपर लीक का है प्रमाण, तो आयोग से करे संपर्क। बिहार कर्मचारी चयन आयोग द्वारा आयोजित तृतीय स्नातक की पेपर लीक मामले को लेकर पहली पाली की परीक्षा रद्द कर दी गई है, जिसके बाद अभ्यर्थियों के द्वारा यह मांग की जाने लगी है कि इस परीक्षा की दूसरी और तीसरी पाली को भी रद्द कर दिया जाए। वहीं अब आयोग ने पेपर लीक से जुड़े इस मसले को लेकर एक प्रेस नोट जारी किया है, जिसमें यह कहा गया है कि अगर किसी के पास इस परीक्षा के दूसरे या तीसरे चरण की परीक्षा का प्रश्न पत्र लीक होने का प्रमाण है तो वे प्रमाण को 3 दिनों के अंदर आयोग की ईमेल आईडी secybssc@gmail.com पर और पंजीकृत डाक पता पर अपने नाम, पूर्ण पता और मोबाइल नंबर के साथ भेज दें, ताकि इस पर आगे की कार्रवाई की जा सके। कार्रवाई के बाद ही यह सुनिश्चित किया जाएगा कि दूसरी और तीसरी पाली की परीक्षा को रद्द किया जाएगा या नहीं। प्रधान शिक्षकों की नियुक्ति में कम से कम 8 साल अनुभव की शर्त में छूट होने की संभावना। बिहार लोक सेवा आयोग के माध्यम से राज्य के प्रारंभिक विद्यालयों में 40,506 प्रधान शिक्षकों की नियुक्ति में और विलंब होने की संभावना है। बता दें कि ऐसा इसलिए माना जा रहा है क्योंकि इसकी नियुक्ति को लेकर बनाई गई नई नियमावली में पटना उच्च न्यायालय के आदेश के आलोक में शिक्षा विभाग द्वारा संशोधन कर सलाह एवं सहमति लेने के लिए विधि विभाग को भेजा गया है। इसके साथ ही संशोधित नियमावली के आधार पर उर्दू TET उत्तीर्ण अभ्यर्थियों को प्रधान शिक्षक नियुक्ति में कम से कम 8 साल का अनुभव में छूट मिलने की संभावना है। वहीं संशोधित नियमावली के आधार पर अभ्यर्थियों को आवेदन करने के लिए 1 माह का समय दिया जाएगा। सुशांत के केस पर पूर्व डीजीपी गुप्तेश्वर पांडे का आरोप। बिहार के लाल और बॉलीवुड एक्टर सुशांत सिंह राजपूत की मौत के 2 साल बाद उनसे जुड़ी नई बातें सामने आई हैं। वहीं से लेकर बिहार के पूर्व पुलिस निदेशक गुप्तेश्वर पांडे ने मुंबई पुलिस पर आरोप लगाते हुए कहा कि सुशांत मामले की जांच के दौरान बिहार से जो पुलिस मुंबई भेजे गए थे उनका सहयोग मुंबई पुलिस के द्वारा नहीं किया गया। उन्होंने कहा कि बिहार से भेजे गए अधिकारियों की एक टीम के प्रति मुंबई पुलिस का व्यवहार अनैतिक था। इसके साथ ही बिहार के आईपीएस अधिकारी को नजरबंद भी किया गया था। वहीं हमारी टीम को पर्याप्त समय नहीं दिया गया था। सभी जांचों को पूरा करने के लिए अगर हमें 15 दिन का और समय मिलता तो मामला सुलझ गया होता, लेकिन अब उन्हें उम्मीद है कि महाराष्ट्र की नई सरकार की जांच में सुशांत सिंह राजपूत की केस से जुड़ा सारा सच सामने आ जाएगा।
सीएम ने तोड़ी चुप्पी, बताया नमामि गंगे के कार्यक्रम में न शामिल होने का कारण। प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में 30 दिसंबर को नमामि गंगे योजना पर बैठक आयोजित की गई है, जिसमें उन सभी राज्यों के मुख्यमंत्री शामिल होंगे जो इस योजना का हिस्सा होंगे। लेकिन बिहार की ओर से इस योजना का प्रतिनिधित्व मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा न करके उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के द्वारा किया जा रहा है। वहीं मुख्यमंत्री के इस बैठक में शामिल न होने को लेकर कई कयास लगाए जा रहे थे, जिसके बाद मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने अपनी चुप्पी तोड़ते हुए कहा है कि पिछली बार नमामि गंगे का बैठक उत्तर प्रदेश में आयोजित किया गया था, जहां सुशील मोदी पहुंचे थे, क्योंकि उस समय वह इसमें शामिल थे। लेकिन इस बार यह विभाग तेजस्वी यादव संभाल रहे हैं, जिस वजह से इस बार इस बैठक में तेजस्वी यादव भाग ले रहे हैं। चिराग पासवान ने केंद्रीय गृह मंत्री से मुलाकात कर की बिहार में राष्ट्रपति शासन लगाने की मांग। लोजपा के मुखिया चिराग पासवान ने केंद्रीय गृह मंत्री से मुलाकात कर उन्हें एक पत्र सौंपा है। इस पत्र के माध्यम से चिराग पासवान ने गृह मंत्री से बिहार में राष्ट्रपति शासन लागू करने की मांग की है। उन्होंने पत्र में लिखा है कि बिहार में कानून का राज खत्म हो चुका है, सभी माफिया और अपराधी अपना राज चला रहे हैं, जिस वजह से आम जनजीवन प्रभावित हो रहा है। वहीं दूसरी ओर यहाँ जहरीली शराब के कारण कई लोगों को अपनी जान गंवानी पड़ी है। इन सबके बावजूद भी राज्य सरकार अपनी ओर से कुछ नहीं कर रही और मूक बनकर बैठी है। और साथ ही saran जिले में जहरीली शराब से मरने वालों की संख्या को सरकार छिपाने की कोशिश कर रही है। यहाँ हर रोज हत्याएं हो रही हैं। सबको कारणों को देखते हुए बिहार में राष्ट्रपति शासन लागू हो जाना चाहिए। लालू तेजस्वी के खिलाफ सीबीआई जांच पर बोले नीतीश कुमार। आरजेडी प्रमुख लालू प्रसाद यादव के खिलाफ आईआरसीटीसी से जुड़े भ्रष्टाचार का मामला केंद्रीय जांच ब्यूरो के द्वारा एक बार फिर से खोल दिया गया है। ऐसे में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने इस पर अपनी प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि लालू यादव हम लोग के साथ आ गए हैं, इसलिए उनके खिलाफ फिर से यह मामला खोल दिया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि सीबीआई के द्वारा इस मामले पर जांच की शुरुआत साल 2018 में की गई थी, लेकिन लालू यादव के खिलाफ कुछ पुख्ता सबूत न मिल पाने से इस मामले को 2021 में बंद कर दिया गया था। अब इस मामले की जांच सीबीआई के द्वारा एक बार फिर से शुरू कर दी गई है। 5 जनवरी से भारत जोड़ो यात्रा में खड़गे मंदार पर्वत से भरेंगे हुंकार। बिहार में कांग्रेस की भारत जोड़ो यात्रा की शुरुआत 5 जनवरी 2023 से होने वाली है। वहीं इस यात्रा की शुरुआत कांग्रेस के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे के द्वारा बांका के मंदार पर्वत से की जाएगी। बिहार में होने वाले इस यात्रा को लेकर कांग्रेस विधायक दल के नेता अजित शर्मा का कहना है कि राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा की बड़ी सफलता हुई है, इसलिए हमारी पार्टी ने बिहार में भी ऐसा करने का फैसला लिया है। बिहार में इस यात्रा का नेतृत्व कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे के द्वारा किया जाएगा, जिससे बिहार में भी कांग्रेस को राजनीतिक आधार हासिल करने में मदद मिलेगी। वर्ल्ड कप 2023 में कप्तान और उपकप्तान को लेकर दिनेश कार्तिक ने की भविष्यवाणी। वर्ल्ड कप 2023 का आयोजन भारत की सरजमी पर अक्टूबर नवंबर में आयोजित होगा। ऐसे में सभी के मन में यह सवाल उठ रहे हैं कि वर्ल्ड कप 2023 में टीम इंडिया का कप्तान और उपकप्तान कौन होगा, जिसके बाद दिनेश कार्तिक ने इस पर बड़ी भविष्यवाणी की है। उन्होंने कहा है कि वर्ल्ड कप 2023 में भारतीय टीम का कप्तान रोहित शर्मा होंगे और उप कप्तान के रूप में हार्दिक पांड्या को चुना जाएगा। उन्होंने कहा कि मुझे पता है कि KL Rahul white ball format के उप कप्तान रहे हैं, लेकिन फिर भी मेरा मानना है कि हार्दिक पांड्या की दावेदारी KL Rahul से ज्यादा है।
मुझे लगता है कि कार्तिक ने आईपीएल में अपनी कप्तानी का कौशल दिखाया है और ऐसा ही जल्द टीम इंडिया के लिए भी हो सकता है। भारत के इतिहास में आज की तारीख है बेहद खास। मुगल शासक बाबर का बेटा हुमायूं 1530 में उसका उत्तराधिकारी बना। कलकत्ता में 1972 में मेट्रो रेल का काम शुरू हुआ। विश्व का सबसे बड़ा ओपन एयर थिएटर 1977 में ड्राइव मुंबई में खुला। भारतीय क्रिकेटर सुनील गावस्कर ने 1983 में टेस्ट क्रिकेट में अधिकतम 236 रन वेस्टइंडीज के खिलाफ बनाए। पाकिस्तान पर्यटकों को 2002 में भारत के 3 शहरों में घूमने की अनुमति मिली। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष वोमेश चंद्र बनर्जी का जन्म 1844 में हुआ। प्रसिद्ध भारतीय फिल्म निर्देशक तथा ख्याति प्राप्त धारावाहिक रामायण के निर्माता रामानंद सागर का जन्म 1917 में हुआ। हिंदी फिल्मों के प्रसिद्ध अभिनेता राजेश खन्ना का जन्म 1942 में हुआ। प्रसिद्ध आलोचक, प्रमुख मीडिया विश्लेषक, साहित्यकार, स्तंभकार और वरिष्ठ मीडिया समीक्षक सुधीश पचौरी का जन्म 1948 में हुआ। वायरल खबर में आज हम बात करेंगे कोरोना वायरस से संबंधित पोस्ट के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे कोरोना वायरस से संबंधित पोस्ट के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने एक ट्वीट में लिखा है कि क्या केंद्र सरकार द्वारा कोरोना वायरस से संबंधित पोस्ट करने की दंडनीय अपराध घोषित कर दिया गया है। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि नहीं, लेकिन कोविड-19 जैसी गंभीर बीमारी पर सही और विश्वसनीय जानकारी साझा करना अत्यंत आवश्यक है। जिम्मेदार नागरिक बने और केवल सही जानकारी शेयर करें। ओलंपिक मेजबानी की दावेदारी के लिए भारत ने बढ़ाए कदम। ओलंपिक खेलों का आयोजन भारत में आयोजित किया जा सके, इसके लिए मोदी सरकार के द्वारा बड़ा कदम उठाया गया है। इसके लिए मोदी सरकार ने रूपरेखा भी तैयार कर ली है। बता दें कि केंद्रीय खेल मंत्री अनुराग ठाकुर के द्वारा यह ऐलान किया गया है कि 2036 में होने वाले ओलंपिक खेलों की मेजबानी का दावा भारत के द्वारा किया जाएगा। इसके लिए अगले साल सितंबर में इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी की मीटिंग के दौरान इसका रोड मैप IOC के सामने पेश किया जाएगा। उन्होंने कहा कि अगर भारत G20 presidency कर सकता है तो मुझे पूरा विश्वास है कि भारत सरकार ओलंपिक जैसे बड़े आयोजन का भी सफलतापूर्वक पूरा कर सकता है। व्हाट्सएप पर ऐसे बंद करें मैसेज रिएक्शन नोटिफिकेशन। व्हाट्सएप अपने यूजर के लिए नया फीचर लाता रहता है। इसी फीचर में से एक इमोजी रिएक्शन फीचर है, जिसकी मदद से आप अपने मैसेज पर रिएक्शन दे सकते हैं। लेकिन अगर आप अपने मैसेज रिएक्शन के नोटिफिकेशन को बंद करना चाहते हैं तो उसके लिए सबसे पहले आप अपने iOS, Android phone या डेस्कटॉप पर व्हाट्सएप खोलें। अब ऊपर दाईं ओर उपलब्ध 3 डॉट मेनू पर टैप करें और सेटिंग्स का चयन करें। इसके बाद ऑप्शन में से नोटिफिकेशन टैब को टैप करें और खोलें। अब स्क्रॉल कर और रिएक्शन नोटिफिकेशन ऑप्शन खोजें। इसके बाद टॉगल करें और show notification for reaction to message you send को बंद करें। व्हाट्सएप पर्सनल चैट और ग्रुप चैट के लिए मैसेज रिएक्शन नोटिफिकेशन को बंद करने के लिए अलग अलग ऑप्शन देता है, इसलिए मैसेज और ग्रुप दोनों ऑप्शन के तहत रिएक्शन नोटिफिकेशन ऑप्शन को बंद कर दें।
बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है रंजीत मिश्रा, मुटु रंगीला, वेद प्रकाश सिंह, पंकज कुमार दास, कुश कुमार यादव, नुन्नू गोलू कुमार, रामनवमी मांझी, रुपेश कुमार, बाबूलाल मरांडी, विनोद विशाला भक्ति, कुमारी अलका, के के सिन्हा, राजीव कुमार, मोहम्मद सकीर हुसैन, रुपेश कुमार। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार वर्ल्ड कप 2023 में किसे टीम इंडिया का कप्तान बनाना चाहिए और क्यों? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।